Hero HF Deluxe Eco के रिव्यू video में आपका स्वागत है। और यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि इको का मतलब क्या है, तो इको यहाँ पे इकोनॉमिकल के लिए यूज़ किया गया था, जिससे कि ये आ, मतलब यहाँ पे आप समझ ही सकते हैं कि फ्यूल इकोनॉमी से इसका मतलब है कि ये ज़्यादा फ्यूल इकोनॉमी देगी। अब वो क्या सच्चाई है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ पे बस जो ये बाइक है ना, इसको एरोडायनेमिकली यहाँ पे इन्हेंसमेंट्स करके और इसका फ्यूल इकोनॉमी कंपनी ने क्लेम किया है बढ़ाने का। आप लेग गार्ड में वो छोटा सा देख सकते हैं ग्रीन कलर का जो लगा हुआ है प्लास्टिक का, वो है, या फिर जो इसके लो प्रोफाइल टायर इस पे जब स्टॉक गाड़ी आती थी ये, तो हल्के से लो प्रोफाइल टायर देख, देखने को मिलते थे वहाँ पे। अभी तो ये चेंज हो चुके हैं वेयर आउट होने की वजह से। और यहाँ पे वही सेम आपको HF Deluxe regular में जो 97.2 सीसी का इंजन आता है, जो कि 7.8 पीएस का पीक पावर और 8.04 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देता है आपको, जो कि एक डिसेंट सा परफॉर्मेंस है। अगर आप इस रेंज की बाइक्स में देखें तो सिमिलर ही स्पेसिफिकेशंस आपको देखने को मिलती हैं। और HF Deluxe Eco चलाने में भी कोई परेशानी नहीं है, लुक्स में भी मुझे कोई दिक्कत नहीं आती है। इसकी जो मेन जो प्रॉब्लम है ना भाई, वो है इसके सस्पेंशन, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्टिफ यहाँ पे सेट किए गए हैं। और जो ओवरऑल जो मतलब राइड क्वालिटी है ना, वो बहुत ही ज़्यादा हार्श है। यानी कि अगर आप लगातार 20 किलोमीटर चलाते हैं ना, तो आपको फील होगा कि भाई हाँ मैं थका हुआ महसूस कर रहा हूँ, कमर में आपको फील होगा ऐसा कि भाई हाँ मैंने कुछ हार्ड जगह पे मैं बैठा हुआ था काफ़ी टाइम से, तो वो वाली बात है यहाँ पे। अगर हम बात करें तो इसी की जो HF Deluxe के अलावा जो 100 सीसी की दूसरी बाइक स्प्लेंडर प्लस या प्रो ले लीजिए आप, खैर प्रो तो अब आती नहीं है, तो वो उसकी राइड क्वालिटी इससे काफ़ी बेहतर मैं मानता हूँ। बहरहाल यहाँ पे आप इसकी लुक और डिज़ाइन देख सकते हैं, बिल्कुल सब कुछ सिमिलर है। यहाँ पे कलर खाली चेंज है। और ये जैसा कि मैंने बताया था, यहाँ पे साइज़ आप देख सकते हैं 275 18 ही है। पता नहीं आ, शायद से ये टायर चेंज होंगे, क्योंकि मैंने कहीं इसकी वेबसाइट पे देखा किसी की यहाँ पे लो प्रोफाइल टायर्स दिए जाते थे। बहरहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं इको की बैजिंग और ये सिल्वर लाइम ग्रीन ही बोलेंगे इसे शायद, वो कलर में फिनिशिंग कैसे है। आ, मुझे कुछ खास अच्छा नहीं लगता है, लेकिन हाँ ठीक है, बढ़िया है। चलिए अब इसे चला करके देखते हैं दोस्तों। आ, कुछ बताने को कुछ खास है नहीं यहाँ पे। रियर ब्रेक आते हैं फ्रंट और सॉरी ड्रम ब्रेक्स आते हैं फ्रंट और रियर दोनों ही तरफ, जो कि फ्रंट में 130 मिलीमीटर का और रियर में 110 मिलीमीटर का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बाइक को अगर आप 40-45 चलाएं तो यहाँ पे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन 50 के ऊपर जैसा कि ज़्यादातर सौ सीसी की बाइक्स में आपको फील होगा कि हाँ भाई ये थोड़ी हल्की बहुत वाइब्रेशन देखने को मिलेगी। हाँ, टी वी एस स्पोर्ट की तरह नहीं वाइब्रेट करती है, लेकिन हल्का फुल्का आपको महसूस होने लगेगा। तो 50 की स्पीड के अंदर ही आप चलें तो वो बेहतर है, वहीं कंफर्टेबल रहती है ये बाइक सबसे ज़्यादा। और यहाँ पे आ, मैं आपको बताना चाहूँगा, इको देख के आप कंफ्यूज ना हो, यहाँ पे कोई भी टेक्निकल इन्हेंसमेंट नहीं की गई है माइलेज के लिए, सिर्फ और सिर्फ एरोडायनेमिकली थोड़ा बहुत डिज़ाइंस कर्व्स वगैरह चेंज किए गए हैं इस बाइक के, तो उससे कुछ खास फ़र्क पड़ता नहीं है दोस्तों। माइलेज जो इसका आ, कहीं ना कहीं एक सेलिंग पॉइंट हुआ करता था वो 83 का क्लेम्ड था। अब वो पता नहीं किस कंडीशन में लोग 83 निकालते थे और क्लेम कर दिया था। मेरे, मेरे जो मतलब जो इस बाइक के ऑनर हैं उनके एक्सपीरियंस के हिसाब से उन्होंने काफ़ी चला लिया इसे, तो एक्सपीरियंस के हिसाब से 60 टू 65 का ही नॉर्मल जो HF Deluxe आती है उतना ही माइलेज ये निकाल रही है। और दोस्तों बता दूं कि 2019 से ही ये बंद हो गई है आना, तो अगर आपको लेना है तो ये तो आप ले ही नहीं पाएंगे। कलर ये पसंद है अगर आपको तो कहीं सेकेंड हैंड मार्केट में आप देख सकते हैं, बढ़िया अगर डील मिले तो। बाकी दोस्तों यही था इस बाइक के बारे में। उम्मीद करता हूँ video आपको पसंद आया होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं बहुत जल्द आपसे किसी अगले video में। बाय।